हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हो? बहुत अच्छे से होंगे। तो आज अपन जो चर्चा करने वाले हैं, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अपने 8.2 में कुछ एक सवाल जो है आपके बाकी रह गए थे, उन सवालों को करने वाले हैं जो कि आपके ऑब्जेक्टिव यानी एबीसीडी में बनने वाले सवाल हैं और यहाँ से आपको पक्का सवाल एक नंबर में देखने को मिलेगा। दूसरा, मेरे इस चैनल पे मैंने देखो जो साइंस है आपकी विज्ञान है ना, उसके चैप्टर वाइज मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा, एक क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाने दूंगा। अगर आप मेरे इंपॉर्टेंट बताए हुए क्वेश्चन याद कर लेते हो तो आपको कुछ भी याद नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि आप आसानी से साइंस और मैथ्स में आसानी से आप पास हो जाओगे। इसलिए आप पहले वाले जो मैंने पहले चैप्टर के आपको साइंस के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताए वो आप एक बार देख लें और उन्हें अच्छे से याद कर लें। और बाकी मैथ्स के अंदर भी मैं जैसे कि जो प्रश्नावली मैंने करवा दी उनका रिवीजन कर लीजिएगा, आसानी से आप पास हो जाओगे। तो पहला सवाल आपके सामने है प्रश्नावली 8.2 का दूसरे प्रश्न का पहला सवाल है टू टेन थीटा बराबर वन प्लस टेन स्क्वायर थर्टी। ये मैं आपको बुक में दिखा देता हूँ, ये लो बुक में देख लो। पहला सवाल है आपके सामने ये वाला, two tan thirty one plus tan square thirty, A B है, कौन सा मान होगा, तो इसको निकालने के बाद अपन देखते हैं कौन सा मान होने वाला है। क्लियर? तो शुरू करते हैं पहले सवाल में। सबसे पहले क्या करना आपको, ऐसा कैसे टू तो आपका ऐसा कैसे, और टेन थर्टी की वैल्यू क्या होती है, तो टेन थर्टी की जो वैल्यू होती है वन बाई रूट थ्री होती है। क्या होती है, वन बाई रूट थ्री। ये लो बटा one plus tan square thirty, tan square thirty की जो वैल्यू होती है वन बाई रूट थ्री का होल स्क्वायर। सॉरी, क्लियर। यहाँ तक अपन क्या करा, कुछ भी नहीं करा, केवल सारणी से मान रखा है। अगर आपको ये मान भी याद नहीं है ना, तो मेरा एक वीडियो बना हुआ बहुत बेहतरीन, आप उसको जाके देख लीजिएगा, आपको सारणी के सारे मान याद हो जाएंगे। ठीक है, तो याद नहीं होंगे तो पक्का आप सारणी बनाना सीख लेंगे। भले आप कितने ही कमज़ोर हो, मैथ से कितने ही डरते हो, आपने एक बार सारणी को, मैं कह रहा हूँ तीन बार आपने रिवीजन कर लिया ना, बेहतर तरीके से आप सारणी को सीख जाओगे बनाना। और सारणी सीख के तो ये सवाल बहुत आसान हो जाएंगे आपके लिए। तो सारणी को याद करने के लिए मेरा जो वीडियो बना हुआ है, मैंने लिखा हुआ है उसमें सारणी कैसे बनाई जाती है, तो वो आप ज़रूर देखें एक बार, जिससे आपके सारणी के मान क्लियर हो जाएंगे। अब इसको आगे हल करते हैं तो टू को वन से गुणा करेंगे तो टू ये आपका रूट थ्री, ऐसा कैसे, नीचे इसको हल करेंगे तो अपन नीचे one plus one by three. Clear, यहाँ तक आपको कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगला सवाल देखते हैं, सॉरी अगला स्टेप, तो अगला स्टेप हो जाएगा इसका टू रूट थ्री बटावा थ्री वन जा three plus one four by three, ये लो। यहाँ तक कोई दिक्कत है? या एलसीएम लिया मैंने, कैसे लिया, तीन को मैंने इस एक से गुणा किया तो तीन एकम तीन और उसमें ये एक जोड़ा तो चार और नीचे जो रहता आपका वो का वही रहेगा थ्री। क्लियर, अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, अगला स्टेप देख लेते हैं। तो ये हो गया आपका two by root three multiply, अब ये ऊपर जाएगा ना आपका तो ये उल्टा हो जाएगा, थ्री ऊपर हो जाएगा आपका, फोर नीचे चला जाएगा। क्लियर, अब इसको अपन काट सकते हैं, लेकिन काटने से पहले मैं आपको बताऊंगा जो आपका ये रूट थ्री होता ना, सॉरी बिना रूट वाला जो थ्री होता है उसको दो बार अपन खोल सकते हैं रूट थ्री के अंदर। सर ऐसा क्यों करते हैं? ऐसा इसलिए कि इससे ये कट जाए और वाकई में दो सेम रूट वाली संख्या आपस में गुणा होती है तो केवल अंडर रूट हटता है, इसलिए इसकी जगह अपन ये वाला मान रख देंगे, फिर अपन इसको काटने वाले हैं। तो मैंने देखो रखा, ये आपका टू, नीचे आपका ये रूट थ्री इंटू, या थ्री की जगह मैं ये वाला मान रख रहा हूँ रूट थ्री बटा रूट थ्री, नीचे फोर। क्लियर, यहाँ तक आपको कोई समस्या बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। अब देखो इस एक रूट थ्री से एक रूट थ्री आपका कट गया, इस टू से आपका ये फोर भी कट गया, तो बच गया क्या टू। फाइनली आपके पास क्या बचा, तो फाइनली आपके पास बच गया रूट थ्री बाई टू। अब ये किसका मान होता है, तो ये जो मान होता है किसका मान होता है, साइन सिक्सटी का मान होता है। तो आपका जो इसका आंसर हो जाएगा, देखो एक बार बुक में दिखा देता हूँ इसका जो कि आपका आंसर हो जाएगा। देखो ए sine sixty, cos sixty, tan sixty, sine thirty, तो इसका जो मान हो जाएगा आपका साइन सिक्सटी का, ए वाला ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि साइन सिक्सटी का रूट क्या होता है आपका मान, साइन सिक्सटी का मान होता है रूट थ्री बाई टू। ठीक है, तो आप लिख सकते हो साइन सिक्सटी, यही एक नंबर में ये आपको एबीसीडी में पूछे जाएंगे, इसका आंसर हो गया साइन सिक्सटी। क्लियर, यहाँ तक आपको कोई दिक्कत है? एक बार वापस से पूरा सवाल देख लो आप अच्छे से। ये लो मैं पूरा सवाल दिखा देता हूँ कंप्लीट, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। अब देखो मैं आपको दूसरा सवाल बता देता हूँ इसी पेज पर शानदार तरीके से, जिससे कि आप आसानी से कर सको।
तो देखो दूसरा सवाल मैं इसी पेज पर आपको बता देता हूँ, बहुत सारा स्पेस पड़ा आपके पास, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। <coughs> दूसरा जो सवाल है ना आपका, पहले इसको अपन अच्छे से उतार लेते हैं। दूसरा सवाल है आपका one minus tan square forty five degree बटावा one plus tan square forty five degree. ये सवाल आपका क्लियर, इसको हल करना है बस, बहुत आसान सवाल, इसमें कोई भी आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब देखो कैसे हल करते हैं इसको अपन। तो सबसे पहले अपन क्या करेंगे, मान रख देंगे वन ऐसा कैसे, tan forty five, tan forty five की जो वैल्यू होती है क्या होती है, तो टेन फोर्टी फाइव की जो वैल्यू होती है आपकी वन होती है, तो वन का स्क्वायर नीचे आपका वन प्लस वन का स्क्वायर। क्लियर। स्क्वायर क्यों लगाया, क्योंकि यहाँ पर आपका टेन स्क्वायर लगा हुआ है, इसलिए इसकी वैल्यू पे जो आप टेन पैंतालीस का मान रखोगे ना एक, तो उस पर भी आपको स्क्वायर लगाना पड़ेगा। क्लियर। अब वन और वन का स्क्वायर आपको पता है, वन का जो वर्ग या स्क्वायर होता है वो एक ही होता है आपका, ये लो ये वन और वन का वर्ग या स्क्वायर आपका एक ही होता है। अब देखो वन में से वन गया तो ऊपर तो आपका ज़ीरो बचा, नीचे आपका टू बच गया। क्लियर। अब देखो ज़ीरो में अगर किसी भी संख्या का आप भाग लगाते हो ना तो क्या आता है, ज़ीरो ही आता है, इस बात का ध्यान रखना होगा आपको। तो इसका जो आंसर हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा, ज़ीरो, जो कि आपको बुक में दिया हुआ है। मैं आपको बता देता हूँ ऑप्शन नंबर डी में, एक बार बुक में देख लीजिएगा आप। <clears throat> ये वाला सवाल था आपका, ए में तो नाइन्टी दिया हुआ है और वन साइन फोर्टी फाइव और ज़ीरो, तो ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इसके चार क्वेश्चन है आपके छोटे छोटे, तो वो भी मैं अगला क्वेश्चन आपको बता देता हूँ। अगला क्वेश्चन है आपका, देखो क्वेश्चन नंबर थर्ड है, येलो थर्ड डाल दिया अपन ने, अच्छे से आपको दिख रहा होगा, कोई दिक्कत नहीं। तो अब देखो सवाल आपका ये है, साइन टू ए बराबर टू साइन ए। क्लियर।
अब सवाल ये कहता है कि तब सत्य होता है जबकि ए बराबर है, तो ए की कौन सी वैल्यू रखने पर ये बराबर हो जाएगा, ये आपको बताना। देखो एक बार बुक में सवाल को देखना आप अच्छे से गाइस, तो ये दिख रहा होगा आपको क्वेश्चन नंबर थ्री, साइन टू ए बराबर टू ए तब सत्य होगा जब ए का मान होगा। तो ए का मान क्या होगा आपको पता लगाना है। इसमें दिया हुआ सबसे पहले जीरो, थर्टी, फोर्टी फाइव और सिक्सटी, तो मैं ज़ीरो रखता हूँ अगर यहाँ पर देखना <clears throat> तो ये साइन टू और ये आपका ज़ीरो रख दिया मैंने। फिर इसके बाद देखो मैं वापस से मान रखता हूँ, अच्छे से देखना एक बार, ये टू साइन ज़ीरो, ठीक है। तो साइन टू को ज़ीरो से गुणा करेंगे ज़ीरो, साइन ज़ीरो का मान क्या होता है, साइन ज़ीरो का मान आपका ज़ीरो होता है, तो ये ज़ीरो हो गया, क्लियर। टू साइन ज़ीरो का मान क्या होता है, तो टू, और साइन ज़ीरो का मान ज़ीरो ही होता है, तो ये भी आपका ज़ीरो हो गया, तो ज़ीरो बराबर ज़ीरो। तो इसका जो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर वन जो है आपका बिल्कुल ज़ीरो आंसर हो जाएगा भाई, ऑप्शन नंबर वन है ना। देखो शायद तीसरे सवाल का उत्तर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर वन जीरो आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं अपन। अगले क्वेश्चन को अपन ये हल करने वाले हैं अच्छे से। अगला सवाल आपके फोर्थ सवाल है, उसको अच्छे से देखोगे आप तो बड़ा आसान सवाल है, ज़्यादा हार्ड नहीं है, तो इसको अपन ये हल कर लेते हैं। टू टेन थर्टी डिग्री बटावा one minus tan square thirty degree, clear, ये आपका है। अब देखो इस सवाल को अगर मैं हल करता हूँ तो कैसे होगा। सबसे पहले तो अपन क्या करेंगे, मान रखेंगे। टू ऐसा कैसा ही, टेन थर्टी का मान क्या होता, टेन थर्टी का मान होता आपका वन बाई रूट थ्री, तो ये वन बाई रूट थ्री मैंने आपका रख दिया, क्लियर। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको। वन माइनस टेन स्क्वायर थर्टी यानी टेन स्क्वायर का जो मान होता है वन बाई रूट थ्री होता है और उसका स्क्वायर लगा दिया तो ये स्क्वायर लगा दिया मैंने, क्लियर। यहाँ तक बिल्कुल समझ में आ गया होगा आपको, कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। अब देखो अगला अगला स्टेप देखते हैं। टू को इससे वन से गुणा किया तो ये टू रूट थ्री नीचे आपका इसका स्क्वायर हट जाएगा तो one minus one by three हो जाएगा, क्लियर। अब अगला स्टेप देखते हैं इसका, तो टू रूट थ्री ऐसा कैसे, नीचे वाले को हल कर लेते हैं एलसीएम लेके, थ्री को वन से गुणा करेंगे तीन एकम तीन माइनस वन, ठीक है, इस तीन को इस एक से गुणा करते हैं, ठीक है, और नीचे एक रख के भी आप हल कर सकते हो एलसीएम लेके, और डायरेक्ट भी हल कर सकते हो। कैसे, तीन को एक से गुणा करा, तीन एकम तीन माइनस एक, तो दो बटावा तीन हो जाएगा आपका, ये दो बटावा तीन, ये ऊपर जाएगा उल्टा हो जाएगा, थ्री बाई टू, टू से आपका टू कट जाएगा, और रूट थ्री के बराबर क्या रख सकते हैं अपन, दो बार रूट थ्री रख सकते हैं ना, इसकी जगह मैंने पहले भी बताया था भाई, थ्री की जगह अपन क्या रख सकते हैं, दो बार रूट थ्री रख सकते हैं, तो रूट थ्री से आपका रूट थ्री भी कट गया, तो बचा क्या, केवल रूट थ्री आपका बचा भाई। तो इसका मान क्या हो जाएगा आपका टेन सिक्सटी, ऑप्शन नंबर आपका जो है इसमें, तो रूट थ्री आपका टेन सिक्सटी का होता है, जो बुक में आप देख सकते हो, ये आपको दिख जाएगा, ये रहा टेन सिक्सटी, तो सी नंबर जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन देख लो आप, तीसरे क्वेश्चन, यदि टेन ए बी की वैल्यू रूट थ्री है, टेन ए माइनस बी की वैल्यू वन बाई रूट थ्री है, तो आपको ए और बी का मान ज्ञात करना है, ठीक है। फिर फोर्थ क्वेश्चन तो आपका सत्य सत्य है, तो ये क्वेश्चन मैं आपको अच्छे से करवा देता हूँ। तो क्वेश्चन को पहले उतार लेते हैं अपन अच्छे से, फिर इसको हल करते हैं। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम ओरिएंटेड है, एग्जाम में बन सकता है दो नंबर के अंदर, तो अच्छे से इस सवाल को आप देखें। तो इस सवाल को देखो मैं अच्छे से करवा भी देता हूँ आपको। आपको दिया हुआ है टेन ए प्लस बी बराबर रूट थ्री, ये दिया हुआ, क्लियर, ठीक है। इसको आप समीकरण नंबर एक मान लो, और एक आपको दिया हुआ है टेन ए माइनस बी बराबर वन बाई रूट थ्री, ये समीकरण नंबर दो हो गया आपका, क्लियर। यहाँ तक आपको कोई भी समस्या नहीं होनी चाहिए। अब इसको आगे हल कर लेते अपन, क्लियर।
तो अब अब अपन क्या करेंगे, क्या पहले सबसे पहले तो मान रख देंगे। देखो tan A plus B root three किस का मान होता है, तो टेन थर्टी का मान होता है, ये लो टेन थर्टी, ठीक है। तो टेन से आपका टेन कैंसिल हो जाएगा, बचेगा ए प्लस बी बराबर टेन थर्टी। इसको आप समीकरण नंबर तीन दे दो। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद देखो अपन इसका भी मान निकाल लेते हैं इसी तरह, टेन ए माइनस बी बराबर वन बाई रूट थ्री होता है टेन सिक्सटी का। सॉरी गाइज, ये पहला वाला आपका टेन सिक्सटी है, ये टेन सिक्सटी है, ये यहाँ पर सिक्सटी आएगा आपका, है ना, क्योंकि जो रूट थ्री जो मान होता है ना वो टेन सिक्सटी का होता है, ना कि टेन थर्टी का। क्लियर, ये होता है जो आपका <clears throat> वन बाई रूट थ्री जो होता है वो टेन थर्टी का मान होता है। तो इधर आप लिख दोगे टेन थर्टी डिग्री, ठीक है। टेन से टेन आपका कैंसिल आउट हो जाएगा। अब आपका हो गया ए माइनस बी बराबर टेन थर्टी। क्लियर, अब इसको आप समीकरण नंबर चार दे दो, चार दे दिया मैंने। अब अपन घटा देंगे समीकरण नंबर तीन को समीकरण नंबर चार में घटाने पर, यानी समीकरण नंबर तीन को अपन किस में घटा रहे हैं, समीकरण नंबर चार से घटा रहे हैं। तो समीकरण नंबर तीन लिख दो, ए प्लस बी बराबर सिक्सटी। क्लियर, यहाँ तक कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब आगे इसके नीचे आप लिख दो ए माइनस बी बराबर टेन थर्टी, ये लो, ठीक है। इसको अपन फिर घटा देंगे, ठीक है। इसको घटा देंगे तो ये आपका चिन्ह बदल गया, ये माइनस, ये आपका प्लस, ये माइनस, तो ये तो आपका कट गया, ए प्लस का माइनस का, तो ये हो गया टू बी बराबर, इसमें से आपका कितना, साठ में से तीस गया तो तीस बच गया, तो अब बी की वैल्यू क्या आ जाएगी आपकी, तीस में आप दो का भाग लगा दोगे तो बी बराबर फिफ्टीन हो जाएगा आपका, कितना हो जाएगा फिफ्टीन। क्लियर, ये लो। और ए की वैल्यू कैसे निकालोगे, तो वैल्यू दी हुई है ना आपकी, जैसे इन दोनों में से किसी भी समीकरण में अब ए का मान रख, बी का मान रख दो, ए की वैल्यू आ जाएगी। जैसे मैं रख देता हूँ इसमें समीकरण नंबर चार में रख रहा हूँ, ठीक है। समीकरण नंबर चार में मैंने मान रखा किसका, बी का मान रखने पर, तो ये समीकरण नंबर चार क्या है, पहले से अच्छे से उतार लो आप। ए माइनस बी बराबर आपका थर्टी डिग्री, ये समीकरण नंबर चार है, इसमें बी की वैल्यू रख दो तो ए ये माइनस का बी यानी पंद्रह बराबर थर्टी, पंद्रह उधर जाएगा तो ए बराबर थर्टी प्लस पंद्रह, तो ए बराबर आपका क्या हो गया, ए बराबर आपका फोर्टी फाइव डिग्री हो गया। कितना, फोर्टी फाइव डिग्री, ये आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर, यहाँ तक आपको कोई भी समस्या नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर ही आपकी 8.2 है जो पूरी ख़त्म होने वाली। अब आपकी 8.3 जो प्रश्नावली है उसमें एक चार नंबर का पक्का सवाल बनेगा, तो उसको मैं पार्ट में हल करवाऊंगा और बहुत अच्छे से कराऊंगा। कुछ एक फार्मूला का यूज़ करेंगे, वैसे इसमें बहुत ज़्यादा फार्मूला है लेकिन अपन उन्हीं फार्मूला का यूज़ करेंगे जो केवल सवाल में ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, तो उन्हीं फार्मूलों का यूज़ करना है। इसके अलावा मैं एक आपका फार्मूला का वीडियो भी बना दूंगा, तो उस वीडियो को आप देख लेना, जिससे आपका पूरा क्लियर हो जाएगा। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई क्लास के साथ। उससे पहले आप अच्छे से तैयारी करो, कोई भी आपको दिक्कत हो तो।